Welcome back once again friends, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सभी ठीक ठाक से होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। फ्रेंड्स, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो रहने वाला है बिकॉज़ आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं बहुत ही इम्पॉर्टेंट मैसेज के बारे में जो कि आपको स्पर्श के द्वारा जो है भेजा गया होगा। आपको एक टेक्स्ट मैसेज आया होगा और एक आपको जो है ईमेल आईडी या फिर आपकी जीमेल आईडी के ऊपर एक मैसेज आया होगा। सो फ्रेंड्स, ये जो मैसेज है मैंने भी अपने किसी Ex-servicemen जो मेरे दोस्त हैं एक, उनसे मैंने ये मंगवाया है। इसमें उन्होंने अपनी जो डिटेल्स हैं, जैसे कि उनकी आईडी वगैरह जो है वो उन्होंने इराज करके भेजी है। सो फ्रेंड्स, इस मैसेज में लिखा है कि डेयर, फिर आपका रैंक होगा, नेक्स्ट लिखा है पेंशनर आईडी नंबर दिस, ठीक है। इन यहाँ पे लिखा है इन्होंने कि corrigendum PPO नंबर दिस, यानी कि जो corrigendum PPO अभी जो उन्होंने नया PPO जनरेट किया है उसका यहाँ पे आईडी होगा, नंबर लिखा होगा, has been generated against original PPO number this, यानी कि जो आपको पहले एक ओरिजिनल PPO मिला होगा during the, at the time of retirement, ठीक है, तो वो है आपका ओरिजिनल PPO और corrigendum PPO है जो अभी इन्होंने जनरेट किया है। तो ये मैसेज आपको ये बताने के लिए है कि आपका जो corrigendum PPO है वो जनरेट किया गया है against original PPO number this to view your entitlements and latest PPO, log on to sparsh dot defence pension dot government dot in. Using valid credentials for assistance, contact your RO oblique SHQ or call one eight double zero one eight zero five three two five between nine thirty A M to six P M Monday to Friday. तो यहाँ पे किसने भेजा है? ये भेजा है PCDA, अ, इलाहाबाद ने ये मैसेज जो है भेजा हुआ है। फ्रेंड्स, इस वीडियो को बनाने का मेरा एक ही मकसद है कि अगर आप डिफेंस पेंशनर्स हैं तो फ्रेंड्स, और आपको ये मैसेज अगर आया हुआ है तो आप अपना जो आपका नए वाला PPO है वो आप डाउनलोड कर सकते हैं। आपने क्या करना है कि सबसे पहले आपने स्पर्श खोलना है। आई होप आप सभी ने स्पर्श जो है वो, अ, अपने मोबाइल में जो है, अ, इंस्टॉल कर रखा होगा, ठीक है। तो उसमें आपने स्पर्श खोलने के बाद में, अगर स्पर्श नहीं भी है तो उसको आप कर लीजिए, उसको जो है आप इंस्टॉल कर लीजिए। उसके बाद में जो है यहाँ पे इन्होंने साइट का नाम दिया है Sparsh dot defence pension dot G O V dot in, ठीक है। यहाँ पे आपने आना है और आपका जो भी <coughs> डिटेल्स ये मांगेगा वो आपने यहाँ पे फिल करनी है, तो आपको जो है आपका नए वाला PPO मिल जाएगा, ठीक है। इसके अलावा इन्होंने बोला है कि अगर आपको किसी प्रकार की कोई मदद की ज़रूरत है, जैसे कि आपको पता नहीं चल रहा है कि कैसे करना है, उसको जो नए वाला PPO है उसको कैसे डाउनलोड करना है या कैसे देखना है, तो फ्रेंड्स आप इन इस जो ये जो है इनका टोल फ्री नंबर है, इसके ऊपर आप कॉल कर सकते हैं। लेकिन आपने एक बात का ध्यान रखना है कि सुबह साढ़े नौ बजे से लेके शाम के छः बजे तक जो है आपने कॉल करनी है। अगर आप फ्रेंड्स यहाँ पे अगर आठ बजे या नौ बजे फ़ोन करेंगे तो ये फ़ोन नहीं उठाएंगे, ठीक है। तो और वो भी आपने ध्यान रखना है कि सोमवार से लेके शुक्रवार तक, ठीक है, छुट्टी वाले दिन हो सकता है वो आपका फ़ोन ना उठाएं, तो मंडे टू फ्राइडे आप फ़ोन कर लीजिए। आपकी कोई भी अगर प्रॉब्लम है, आपका कोई ग्रीवांस है, तो ये डेफिनेटली आपकी हेल्प करेंगे। और एक चीज़ मैं और कहना चाहूँगा, मेरी जो है पर्सनल रिक्वेस्ट रहेगी सभी Ex-servicemen भाइयों की तरफ से भी PCDA इलाहाबाद से कि जो भी अधिकारी आपने toll free helpline numbers के ऊपर बिठाए हुए हैं, प्लीज़ उनको एक बार थोड़ा सा जो है आप बताइए कि हमारे जो डिफेंस पेंशनर्स हैं वो बहुत ही परेशान होते हैं अगर उनकी कोई समस्या का समाधान उनको ना मिले तो। सो मेरी जो है आप सभी अधिकारियों से, जो भी PCDA इलाहाबाद में जो अधिकारीगण हैं, जो भी ये जो हेल्पलाइन नंबर्स हैं उस सेक्शन को जो डील करते हैं, उनसे मेरी पर्सनल रिक्वेस्ट रहेगी कि प्लीज़ आप जो है ऐसा ना करें। जो भी आपके सबॉर्डिनेट्स हैं हेल्पलाइन नंबर्स के ऊपर बैठे हुए, उनको कहिए कि जब भी कभी हमारा कोई Ex-servicemen भाई फ़ोन करता है तो प्लीज़ आप फ़ोन उठाइए और उनको जो है उस चीज़ का सल्यूशन बताइए, ठीक है, ताकि हमारे Ex-servicemen भाइयों को सफ़र ना करना पड़े। सो फ्रेंड्स ये था एक मैसेज। अभी चलते हैं आगे। देखिए यहाँ पे जो है आपकी जो जीमेल या ईमेल आईडी है उसके ऊपर भी एक मैसेज आया होगा, डेयर, यहाँ पे इनका रैंक लिखा है, उसके बाद में पेंशन आईडी लिखी है। इन्होंने बोला है कि corrigendum PPO number this has been generated against original PPO number this. To view your entitlement and latest PPO, log on to sparsh dot defence pension dot G O V dot in using valid credentials for assistance. यहाँ पे भी इन्होंने जो है अपना हेल्पलाइन नंबर दिया हुआ है। सो आई होप आप सभी Ex-servicemen भाइयों को इस बात की इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी कि आप जो है अपना जो corrigendum PPO है उसको आप देख सकते हैं, उसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो मैंने जो है आप सभी Ex-servicemen भाइयों की तरफ से जो है पर्सनली रिक्वेस्ट कर दी है PCDA इलाहाबाद की हेल्पलाइन सेक्शन के अधिकारियों से कि आपकी अगर कोई भी, अ, समस्या है उसको जो है वो डेफिनेटली सॉल्व करें, बिकॉज ऐसा ना हो कि हमारे जो भाई Ex-servicemen भाई जो है वो परेशानी का सामना उठाएं। ठीक है, सो फ्रेंड्स ये था आज का वीडियो। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। फ्रेंड्स मेरी आप सभी से एक ही रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को इतना शेयर करें ताकि ये वीडियो जो PCDA इलाहाबाद की हेल्पलाइन नंबर पर बैठे हुए अधिकारी और उनके सबॉर्डिनेट्स हैं उन तक पहुंच जाए, ताकि वो आपकी इस समस्या का समाधान करें। Thanks for watching friends, bye bye, take care.